नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल क्यों किचन recipe With Seema में। तो आज मैं बना रही हूँ भिंडी की ऐसी रेसिपी जो खाने में काफ़ी टेस्टफुल होता है और बनाना भी काफ़ी आसान और तेल भी बिल्कुल ही नाम मात्र। तो चलिए इसकी प्रिपरेशन करते हैं। रेसिपी का नाम तो मैं लास्ट में बताऊंगी, आप वीडियो लास्ट तक देखेंगे। तो मैंने 250 ग्राम भिंडी लिया है, इसे अच्छी तरह से दो से तीन पानी मैंने धो लिया है। अभी भिंडी को साइड से, दोनों साइड से हमें निकाल लेना है, काट लेना है और बीच से कट करना है भिंडी को। डिवाइड नहीं करना है, बीच से सिर्फ इस तरह से फाड़ना है भिंडी को, इस तरह से। तो हमें सारी भिंडी को इसी तरह से हमें कट करना है बीच से। भिंडी कट गई है। अब हम इनके मसाले तैयार कर लेंगे। तो मैं खरा मसाला लूँगी। तो एक टेबल स्पून हम लेंगे धनिया, साबुत धनिया, मेथी, ये चार मसाले हैं, ये मैं हाफ टेबल स्पून लूँगी। ये मेथी, अजवाइन, saunf और जीरा, और ये मस्टर्ड सीड्स है, ये मैं एक टेबल स्पून लिया है मैंने। तो इन सबको मैं तवा पे रोस्ट कर लूँगी। तवा गर्म हो चुका है तो हम इनको रोस्ट कर लेंगे। हल्का हल्का रोस्ट करना है, ज़्यादा नहीं करना है। अब हम इसमें kasuri methi भी डाल देंगे साथ के साथ, ये भी रोस्ट हो जाएगा। रोस्ट हो चुका है सारे मसाले। अब हम इसमें एक टेबल स्पून बेसन डालेंगे। फ्लेम को करेंगे ऑफ, वरना ये जल जाएगा बेसन। तवा गर्म है, उस पर ही हमारा बेसन रोस्ट हो जाएगा। बेसन इसलिए रोस्ट कर रही हूँ ताकि बेसन में ना काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा, टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है, सौंधापन की मतलब खुशबू भी आएगी और टेस्ट भी आएगा। अब हम क्या करेंगे, मसाला को इसमें डाल के कूट लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी में भी आप दरदरा पीस सकते हैं, लेकिन जिसमें मैं अदरक इलायची कूटती हूँ ना, इसी में मैं डाल के कूट लूँगी मसाले को।
जिस तरह हम मसाला तैयार करते हैं ना अचार का, इसी तरह हमें इस रेसिपी का भी मसाला इसी तरह तैयार करना है। पाउडर तो घर में पड़े होते हैं, बट पाउडर हमें चाहिए नहीं था। हमें इस तरह मसाला रोस्ट करके डालना है। इसमें मैंने सरसों नहीं डाला था, सरसों अब पीसेंगे, इसमें कूटेंगे। ये देखिए, अगर साथ में हम डालते हैं ना तो सरसों सही से नहीं पीस पाता। ये देखिए, इस तरह से हमें सरसों को भी कूटना था। अब हम इसमें बेसन भी ऐड करेंगे, जो मैंने रोस्ट किया था बेसन को। अब हम इसमें मिर्च ऐड करेंगे, मिर्च पाउडर। एक चौथाई चम्मच हम मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच हम हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, हाफ़ टेबल स्पून हम डालेंगे इसमें आमचूर, एक पिंच हम डालेंगे हींग और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब हम क्या करेंगे, इसमें एक टेबल स्पून सरसों का तेल डालेंगे ताकि मसाला हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। और हम हाथों के सहारे कर लेंगे, हाथ से यूज, हाथ को यूज कर लेंगे, चाहे तो आप चम्मच से भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मुझे हाथ से ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है तो मैं हाथ से ही मसाला मिक्स करती हूँ ज़्यादातर। मसाला हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इस तरह से भिंडी में सारे स्टफिंग करेंगे, सारी भिंडी में। ये देखिए, इस तरह से मसाले को, जिस तरह से हम अचार, जैसे आम के अचार बनाते हैं ना, तो अचार में हम मसाला उसमें लगाते हैं, इसी तरह भिंडी में भी हमें मसाले को लगाना, स्टफिंग करनी है। इस तरह से सारे भिंडी में स्टफिंग करनी है।
इस तरह से सारी भिंडी हमारी स्टफिंग हो चुकी है। ये देखिए, कितनी प्यारी लग रही है। तो चलिए मैं आपको रेसिपी का नाम भी बता देती हूँ। तो ये मैं बना रही हूँ acharimasala bhindi। तो मैंने एक पैन लिया है। पैन में एक टेबल स्पून मैंने सरसों का तेल डाला है। तेल गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें सारी भिंडी डाल देंगे इसमें। एक एक करके सारे भिंडी डाल देना है। दो मिनट के लिए मैं इसे ढक कर रख दूँगी भिंडी को, क्योंकि भिंडी कुक होने में ज़्यादा टाइम लेती नहीं है। तो दो मिनट में इसे ढक दूँगी। दो मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं। ये देखिए, बहुत अच्छी तरह से कुक हो गई है भिंडी एक साइड से। तो अब हम क्या करेंगे, दूसरी साइड से हम पलट देंगे। सारे भिंडी को हम पलट देंगे, चारों साइड से कुक हो जाएगी भिंडी। पलट, पलटने के बाद हम इसे फिर दो मिनट के लिए ढक देंगे। दो मिनट हो चुके हैं। ये देखिए भिंडी हमारी हो चुकी है, कितनी प्यारी, कितनी अच्छी लग रही है। अब हम लास्ट में क्या करेंगे, lemon juice डालेंगे। एक टेबल स्पून हमें डालना है। और हमारी अचारी भिंडी तैयार हो चुकी है। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट्स करके ज़रूर बताएंगे। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। तो चलिए आप इंजॉय कीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक मिलते हैं, bye bye and take care.